नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है भालचंद्र। Brahmandsiddhi Astro में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे दिनांक 16 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। उससे पहले आज के दिन का जो पंचांग है उसके बारे में चर्चा करेंगे। आज का जो दिन है रविवार का है। क्रोधिनाम संवत्सर है, सूर्य का उत्तरायण चल रहा है, ग्रीष्म ऋतु है, ज्येष्ठ महीने की शुक्ल पक्ष की दसवीं तिथि है, नक्षत्र हस्त है, योग वरिया है। दिन का जो कर्ण है वह तैतिल है और जो रात का कर्ण है वह गर है। आज के दिन का जो गुलिक काल है वह शुरुआत होगा दोपहर तीन बजकर पचास मिनट से लेकर पाँच बजकर बत्तीस मिनट तक और अभिजित मुहूर्त दोपहर बारह बजकर तीन मिनट से लेकर बारह बजकर इक्यावन मिनट तक का होगा। गुलिक काल और अभिजीत मुहूर्त दिन के शुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय आप ले सकते हो। उस प्रकार आज के दिन का जो राहु काल है वह शुरुआत होगा शाम पाँच बजकर बत्तीस मिनट से लेकर सात बजकर चौदह मिनट तक और यमगंड काल दोपहर बारह बजकर सत्ताईस मिनट से लेकर दो बजकर नौ मिनट तक का होगा। राहु काल और यमगंड काल दिन के अशुभ कालावधि कहे जाते हैं। इसमें किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम या फिर निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। उस प्रकार आज के दिन का जो चंद्रमा है, यह चंद्रमा संपूर्ण दिन कन्या राशि में भ्रमण करेगा। यह ग्रह स्थिति सामने रखते हुए बारह राशियों का राशिफल क्या होगा, इस विषय पर अब हम चर्चा करेंगे।
B K.
तो सबसे पहली राशि है मेष राशि। मेष राशि के षष्ठ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपको स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण निर्णय बिल्कुल भी नहीं लेना। हालांकि जो भी आपका कार्यक्षेत्र है वहां पर के जो लोग होंगे उनसे थोड़ा बचकर रहना होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। दिन आपके लिए मिला जुला साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृषभ राशि। वृषभ राशि के पंचम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए शुभफलदायी साबित होगा। खास करके अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ कहीं बाहर घूमना फिरना हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। भाग्य का साथ आज आपको काफ़ी अच्छा मिलता हुआ नजर आएगा। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिलते हुए नजर आएंगे। आज आपका जो मूड होगा वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मिथुन राशि। मिथुन राशि के चतुर्थ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। घर के जो लोग हैं उनके साथ आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। आने वाले दो से तीन दिनों में काफ़ी ज़्यादा घूमना फिरना भी हो सकता है। कुछ अच्छे लाभ वगैरह भी मिल सकते हैं। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कर्क राशि। कर्क राशि के तृतीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। आज का जो दिन है आपके लिए काफ़ी ज़्यादा ट्रैवलिंग वाला हो सकता है, घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है, महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हो। उसी प्रकार जो भी आपका कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम आज के दिन हो सकते हैं। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के द्वितीय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह मिल सकते हैं। मित्र परिवार के साथ घूमना फिरना हो सकता है, मुलाकात हो सकती है, गपशप हो सकती है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है कन्या राशि। कन्या राशि में चंद्रमा का भ्रमण है। आज आपका कॉन्फिडेंस एनर्जी लेवल बहुत ही अच्छे देखे जाएगा। आज आपका जो मूड है वो भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। जो काम आप हाथ में लोगे पूरे होते हुए नजर आएंगे। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है तुला राशि। तुला राशि के व्यय भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। किसी भी प्रकार का महत्वपूर्ण काम आज के दिन बिल्कुल भी नहीं करना। स्ट्रेस टेंशन थोड़ा ज़्यादा आ सकते हैं, घूमना फिरना भी ज़्यादा हो सकता है। किसी भी प्रकार के महत्वपूर्ण काम की शुरुआत आज के दिन नहीं करना। दिन आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है वृश्चिक राशि। वृश्चिक राशि के लाभ भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। आज के दिन कुछ अच्छे लाभ वगैरह हो सकते हैं। आपके जो मित्र परिवार है उनसे मुलाकात भी हो सकती है। थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है धनु राशि। धनु राशि के दशम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दिन आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। जो कार्य क्षेत्र है उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण काम आज के दिन हो सकते हैं। आपकी जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर तकरार हो सकती है। बस आपको उसी के ऊपर थोड़ा ध्यान देना होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मकर राशि। मकर राशि के भाग्य भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। घूमना फिरना ज़्यादा हो सकता है। महत्वपूर्ण काम भी आप हाथ में ले सकते हैं। आज आपका जो मूड है वो काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। आपका कॉन्फिडेंस भी काफ़ी अच्छा देखा जाएगा। सिर्फ थोड़ा सा स्वयं के स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना होगा।
इसके बाद की जो राशि है वो है कुंभ राशि। कुंभ राशि के अष्टम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। महत्वपूर्ण दिन है आपके लिए। स्वास्थ्य के बारे में ध्यान देना आवश्यक होगा। स्वास्थ्य की समस्याएं आज आपके सामने आ सकती हैं। आने वाले दो से तीन दिनों में अगर आप किसी के रिलेशनशिप में हैं, उनके साथ आपका जो समय है वो काफ़ी अच्छा कट सकता है। आज का जो दिन है आपके लिए अशुभ फलदायी साबित होगा। इसके बाद की जो राशि है वो है मीन राशि। मीन राशि के सप्तम भाव में चंद्रमा का भ्रमण है। दिन आपके लिए महत्वपूर्ण साबित होगा। खास करके अगर आप विवाहित हो तो आपके जो वैवाहिक जोड़ीदार है उनके साथ आज आपकी हारमोनी काफ़ी अच्छी देखी जाएगी। घर के जो लोग हैं उनके साथ छोटी मोटी बातों को लेकर प्रॉब्लम कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं, लेकिन दिन आपके लिए शुभ फलदायी साबित होगा। तो दोस्तों, ये था दिनांक 16 जून 2024 का संपूर्ण राशिफल। आपको ये राशिफल कैसे लगा, आपने किस प्रकार से अनुभव किया, नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करना। धन्यवाद।